Hello students, welcome to Pahal classes. मैं आनंद सिंह राठौड़ आज आपके लिए लेकर आया हूँ computer science MCQ part 13। इससे पहले हमारे 12 पार्ट आ चुके हैं, आप वो भी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। एंटीवायरस प्रोग्राम के संदर्भ में कौन सा सही है? McAfee, AVG, Kaspersky, all of above. तो इसका सही आंसर होगा option D, all of above. ये देखिए मैकफी का आइकन लोगो है इस तरीके से होता है, और एवीजी का इस तरीके से, और कैस्पर स्काई वाला लास्ट वाला। तो ये तीन तरह के क्या है, तीनों एंटीवायरस है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? स्कैनर, प्रिंटर, स्क्रीन, प्लॉटर। तो इसका सही आंसर होगा स्कैनर। स्कैनर क्या है? एक इनपुट डिवाइस है। प्रिंटर हमें प्रिंट देता है, एज ए हार्ड कॉपी हम प्रिंट आउट कुछ भी निकाल सकते हैं। स्क्रीन, स्क्रीन क्या करती है, हमें डिस्प्ले देती है, तो हमें वो आउटपुट दे रही है। प्लॉटर, प्लॉटर भी क्या करता है, प्रिंट निकाल के देता है। तो स्कैनर का क्या काम है कि कोई भी डॉक्यूमेंट या कोई भी इमेज उसे हम स्कैन कर सकते हैं, एज उसको बाद में सॉफ्ट कॉपी यूज कर सकते हैं। तो सही आंसर होगा इसका option A, scanner. Next question, एक डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर क्या है? एक बा-, ऑप्शन एक बार में एक पूरी लाइन प्रिंट करता है, सी और डी दोनों। एक बार में एक से अधिक कॉपीज निकालता है, एक बार में एक अक्षर प्रिंट करता है। तो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर क्या करता है, लास्ट क्लास में हमने बताया था कि वो डॉट डॉट करके कोई भी अल्फ़ाबेट, कोई भी करेक्टर बनाता है। तो उसमें बाय प्रेसिंग पिंस के थ्रू उसका प्रिंट बनाता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, option B, C and D. और डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर क्या कर सकता है, एक कमांड से एक से अधिक प्रिंट आउट भी निकाल सकता है, यानी मैनी प्रिंट्स भी निकाल सकता है, और एक बार में एक एक अक्षर प्रिंट करता है, वो लाइन बाय लाइन चलता रहता है। तो इस तरह से ऑप्शन सी और डी दोनों सही हो गए। एक बार में पूरी लाइन प्रिंट नहीं करता है, तो ये ए ऑप्शन गलत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन से डिवाइस में डाटा एक से अधिक बार नहीं लिखा जाता या स्टोर नहीं किया जाता? कोई भी डिवाइस है उसमें एक से अधिक बार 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 उसमें डाटा हम स्टोर नहीं कर सकते किस डिवाइस में? Options C D R, C D R W, D V D R W, flash drive. तो इसमें इसका सही आंसर होगा option A, C D R. C D R का मतलब क्या है? हमारे पास कोई भी सी डी होती है, कोई भी सी डी होती है वो दो तरह की होती है, एक राइटेबल और एक रीराइटेबल। यानी एक को हम एक बार ही यूज कर सकते हैं और एक को हम बार बार यूज कर सकते हैं। तो सी डी आर जो आती है वो राइटेबल आती है, only writable, only writable. C D R क्या है? राइटेबल। और C D R W rewritable, rewritable. और डी वी डी आर भी क्या है? आर डब्ल्यू, वो भी रीराइटेबल है। फ्लैश ड्राइव है, उसमें हम एक बार से ज़्यादा पेन ड्राइव में हम डाटा सेव करते ही हैं। तो इस तरह ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस, किस डिस्क की स्टोरेज कैपेसिटी सबसे ज़्यादा होती है? Blu ray, floppy disk, CD, DVD. तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, ब्लू रे। ब्लू रे क्या है? ये भी एज ए सीडी आती है, सीडी और डीवीडी के तरह ही दिखती है ये भी, बट इसकी स्टोरेज क्षमता है वो पच्चीस जीबी होती है। और एक आती है इसमें जो ड्यूअल साइड वर्क करती है, दोनों साइड उसमें लेयर बनी होती है, वो क्या करती है उसमें इससे एक डबल कैपेसिटी होती है फिफ्टी जी बी। स्टोरेज है उसकी बहुत के बी में बहुत कम उसकी कैपेसिटी होती है। और सी डी, सी डी की कितनी की आती है? सात सौ M B. D V D four point seven G B. तो ये भी कभी कभी पूछ लेते हैं इनकी कैपेसिटी। तो सबसे ज़्यादा किसकी होगी? ब्लू रे। कितनी? पच्चीस या पचास, दोनों सही है। सिंगल लेयर वाली में पच्चीस होती है और डबल लेयर में पचास जी बी। तो option next question, M S Word में डॉक्यूमेंट के नीचे पहुंचने के लिए निम्न में से कौन सा की दबाते हैं? अगर हमने वर्ड की फाइल ओपन कर रखी है, उसमें बहुत सारे पेज हैं, तो हमें लास्ट में पहुंचना है, उसके लिए कौन सी की यूज़ में ली जाती है? ऑप्शंस, पेज डाउन की, होम की, कंट्रोल प्लस एंड की, एंड की। तो इसका सही आंसर होगा option C, control plus end key हम डॉक्यूमेंट में लास्ट में जाने के लिए यूज़ में लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्पेलिंग्स चेकिंग करने के लिए कौन सा फंक्शन की का उपयोग किया जाता है? अगर हमें कोई स्पेलिंग चेक करनी हो वर्ड में या किसी डॉक्यूमेंट फाइल में कि ये सही है या गलत, तो स्पेलिंग चेकिंग के लिए की काम में ली जाती है F two, F five, F seven, F eleven. तो इसका सही आंसर होगा एफ सेवन, ऑप्शन सी। तो स्पेलिंग चेकिंग के लिए कौन सी की काम में ली जाती है? एफ सेवन। ये एक फंक्शन की है जो कीबोर्ड पे ऊपर ऊपर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा सर्च इंजन नहीं है? Altavista dot com, Google dot com, Facebook और याहू। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी। फेसबुक क्या है? एक सोशल मीडिया है जिसमें हम चैटिंग एंड ऑल करते हैं। गूगल डॉट कॉम ये एक सर्च इंजन है। अल्ट्राविस्टा ये भी एक सर्च इंजन है। याहू भी एक सर्च इंजन है। तो ये तीन सर्च इंजन है और फेसबुक एक सोशल मीडिया। तो इसका सही आंसर होगा option C. Next question, computer के क्षेत्र में dot B A S, dot D O C, dot H T M किसके उदाहरण हैं? ऑप्शंस एक्सटेंशन, प्रोटोकॉल्स, डाटाबेस, दिए गए विकल्प में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, एक्सटेंशन। तो computer के क्षेत्र में ये कौन क्या होता है? डॉट, जैसे डॉट एच टी एम है तो ये क्या है? एक वेब पेज फाइल है या वेबसाइट में जो भी बनाते हैं हम वो। और डॉट डी ओ सी ये क्या है? डॉक्यूमेंट फाइल जो वर्ड में बनाई जाती है। तो इसका सही आंसर होगा option A, extension. Mail box में ईमेल को कौन सा सरल प्रोटोकॉल फैच करने के लिए उपयोग करता है? मेल बॉक्स में हमारे पास जो ईमेल आते हैं उनको कौन सा प्रोटोकॉल है जो हमारे मेल बॉक्स में उन्हें फेच करता है? Options P O P two, P O P three, I map, कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा option B, P O P three. अब पी ओ पी थ्री की फुल फॉर्म क्या होती है? पी ओ पी की पोस्ट ऑफिस ऑफिस प्रोटोकॉल। तो पी ओ पी की फुल फॉर्म क्या होगी? Post office protocol. और आगे ये जो थ्री है तो ये थ्री क्या है? वर्जन, वर्जन नंबर है कि ये थर्ड वर्जन है। तो मेल के लिए कौन सा प्रोटोकॉल यूज में लिया जाता है? POP three. Next question, computer का उपयोग एजुकेशन में प्रारंभ हुआ था, कब से हुआ था? 1960, 1970, 1980, 1990। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, 1970, 1970।
Next question, open source operating system के उदाहरण हैं यूनिक्स, लाइनक्स, विंडोज, ए और बी दोनों। तो इसका सही आंसर होगा ए और बी दोनों। यूनिक्स ओपन सोर्स है और लाइनक्स भी ओपन सोर्स है, ये दोनों ओपन सोर्स है, इनके लिए हमें किसी लाइसेंस की ज़रूरत नहीं पड़ती। और ये जो विंडोज़ है, विंडोज़ क्या है, ओपन सोर्स नहीं है, इसे हमें परचेज करना पड़ता है, परचेज करना पड़ता है और इसकी, इसको एक्टिवेट करके रखना पड़ता है, जिसे हमें कॉस्टिंग पे करनी होती है जिसकी। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा एक एकल या सिंगल यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम है? M S DOS, Unix, Xenix, Linux. तो इसका सही आंसर होगा M S DOS. M S DOS क्या है? एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जो माइक्रोसॉफ्ट बनाती थी, माइक्रोसॉफ्ट बनाती थी और ये एक सिंगल यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम है। यूनिक्स, जेनिक्स और लाइनक्स ये मल्टी ऑपरेटिंग सिस्टम है, मल्टी यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो इसका सही आंसर होगा M S DOS. Next question, निम्न में से कौन कंट्रोल यूनिट का फंक्शन नहीं है? कौन सा कंट्रोल यूनिट का फंक्शन नहीं है? Read instructions, interpret instruction, direct operation, provide control signal. तो इसका सही answer D, option C, direct operation. Control unit क्या करता, क्या नहीं करता है? डायरेक्ट ऑपरेशन नहीं करता है, बाकी काम ये कंट्रोल यूनिट करता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा पर्सनल computer के लिए विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर का वर्जन नहीं है? हम जो पर्सनल computer यूज़ में लेते हैं उसमें हम दो तरह के ऑपरेटिंग सिस्टम्स यूज़ में ले सकते हैं, एक ओपन सोर्स और एक जो विदाउट ओपन सोर्स होते हैं जो हमें परचेज करना पड़ता है। तो इसमें ये पूछा है कि विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम का कौन सा वर्जन नहीं है। तो लाइनक्स ये विंडोज़ का नहीं है और अदर तीनों जो ऑप्शन ए है वो माइक्रोसॉफ्ट नहीं बनाती, जो विंडोज़ का ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, और ये बाकी विंडोज़ के वर्जन है 98, एम ई और एक्स पी, ये तीनों विंडोज़ के है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो आज के ये थे फिफ्टीन क्वेश्चन स्टूडेंट्स। अगर आप लोगों को इसकी PDF चाहिए तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप लिंक डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप लोगों को ये हमारे क्वेश्चंस अच्छे लग रहे हैं तो हमें कमेंट करके बता सकते हैं और इसमें क्या इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है वो भी हमें बता सकते हैं। धन्यवाद।